दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ सत्तू का शरबत, जो कि बिहार में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। गर्मियों में राहत देने के साथ ही साथ ये इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करता है। तो चलिए सत्तू का शरबत बनाना शुरू करते हैं। तो शरबत बनाने के लिए एक बर्तन में तीन चम्मच सत्तू लेंगे। मैं यहाँ तीन गिलास शरबत बना रही हूँ, इसलिए मैंने तीन चम्मच सत्तू लिया है। और ये चना सत्तू आपको किसी भी राशन की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। अब इसमें नमक डालेंगे, थोड़ा सा भुने जीरे का पाउडर डालेंगे। इन सारी चीज़ों की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जरा सा kala namak डालेंगे। अब बर्तन में अभी कम पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे। ये अभी काफ़ी थिक है तो इसमें और पानी डालते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। शुरू में सत्तू में कम पानी डालकर ही फेंटें, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। सत्तू को फेंट लिया है और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। थोड़ी सी प्याज डालेंगे एकदम बारीक चॉप करके और इसमें nibu निचोड़ेंगे। आप इसमें बारीक काट के हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। हमारे यहाँ तीखा कम खाया जाता है, इसलिए हरी मिर्च नहीं डाली है। आप चाहें तो प्याज भी स्किप कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से फेंटने के बाद इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने इसमें ठंडा पानी डाला है। आपको जितना ये शरबत बनाना है उतना सत्तू ऐड कीजिएगा और उसके ही अकॉर्डिंग पानी लीजिएगा। अब इसमें थोड़ी सी pudina के पत्ती इस तरह से तोड़ के डालेंगे, इससे शरबत में फ्रेशनेस आती है। सत्तू का शरबत तैयार है, तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। लास्ट में शरबत के ऊपर थोड़ा सा chat masala डालेंगे। आप चाहें तो जलजीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।